नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग। दोस्तों आज का जो मैच है ये है आयरलैंड वर्सेज स्कॉटलैंड के बीच में। आईपीएल लगभग चार पाँच मैचेज और बचे हैं, चार मैचेज और बचे हैं। अब समझना क्या है ये देखिएगा। देखिए वर्ल्ड कप आप लोगों को खेलना है, जिन भाइयों को दोस्तों को वर्ल्ड कप खेलना है सबसे पहले तो वो लोग कमेंट कर दे कि किसे किसे खेलना है। दूसरी चीज़, अगर आप लोग वर्ल्ड कप खेलना चाहते हैं तो वर्ल्ड कप के अंदर इस टाइम बहुत सारे नए नए जो टीम हैं वो भी खेलने वाली हैं, तो ये जो छोटे छोटे मैचेज हैं ना इनको खेलना ज़रूरी है। अब आज का ये मैच देख लीजिए तो dream11 पर जाकर उठाकर देखिए, यहाँ पर जो मेगा Grand LEAGUE का जो फर्स्ट प्राइस है वो है अठारह लाख रुपए का, यानी कि इंपॉर्टेंट मैच है। आज कोई मैच नहीं है, इसीलिए मैं अब इन सारे मैचेस के ऊपर इसलिए फोकस कर रहा हूँ। रीज़न क्या है, क्योंकि सारी टीमें वर्ल्ड कप के अंदर खेलने वाली हैं, उसके बारे में हमें जानना ज़रूरी है, उसके बारे में हमें समझना ज़रूरी है, क्योंकि कई बार ऐसा होगा, कई मैचेज ऐसे भी हैं जैसे इंडिया भी छोटे टीमों से खेलने वाली है, ऑस्ट्रेलिया भी खेलने वाली है, इंग्लैंड भी खेलने वाली, न्यूजीलैंड भी खेलने वाले हैं। तो हमें तो बड़े बड़े टीमों के बारे में पता है, बट छोटे टीमों के बारे में हमें नहीं पता, इसलिए ये सारे मैचेस खेलना जरूरी है। भले आप एक टीम से खेलो, लेकिन ये मैचेज इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, इसलिए इनको खेलना थोड़ा सा ज़रूरी है जहां तक मुझे लगता है। तो आइए देखते हैं इस मैच के अंदर दोनों तरफ से कौन-कौन से प्लेइंग इलेवन हो सकते हैं, किस तरीके से हमें प्लेयर्स को अपने टीम में रखना होगा, बॉलिंग डिटेल क्या कहता है, बैटिंग डिटेल क्या कहता है, प्लेयर्स का डिटेल क्या कहता है, हेड टू हेड का डिटेल क्या कहता है। इन सारी बातों पे आज हम चर्चा करेंगे और फिर एक बेहतरीन टीम हम तैयार करेंगे। चलते हैं सीधा स्क्रीन पर। Ireland versus Scotland, Netherland T twenty tie series का ये मैच है, थर्ड मैच है आज ये जो होने वाला है, और 20 मई आज शाम साढ़े आठ बजे से, यानी रात साढ़े आठ बजे से ये मैच होगा। समझिएगा ये जो ग्राउंड है, ठीक है, ये यहाँ पे स्पोर्ट्स वेस्ट विलियट द हेग के अंदर ये इस ग्राउंड पर मैच खेला जाएगा और सारे मैचेज इसी ग्राउंड पर होंगे। तो अब इनकी बारी बारी से हम लोग सारा डिटेल्स को समझते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि द हेग यानी कि यहाँ पर इस ग्राउंड का पिच का रिपोर्ट क्या कहता है, इस ग्राउंड पर हमारा रिकॉर्ड क्या कहता है, स्कोरिंग पैटर्न यहाँ पर किस तरीके से काम करेंगे। इस ग्राउंड पर यूएई बैटिंग किया था फर्स्ट टाइम, तो यहाँ पर फर्स्ट बैटिंग में एक सौ बावन रन बनाए थे, आठ विकेट गिरा था। फिर नीदरलैंड ने बैटिंग किया, एक सौ पचास रन बने, छह विकेट गिरा। न्यूजीलैंड एक सौ अठहत्तर अड़तालीस रन सात विकेट, नीदरलैंड एक सौ सैंतालीस रन चार विकेट, नीदरलैंड एक सौ सड़सठ रन आठ विकेट, और फिर आयरलैंड लास्ट मैच खेला एक सौ पचास रन आठ विकेट। यानी दोस्तों आप एक बात तो समझ लीजिए कि यहाँ पर किसी भी तरीके से मतलब चार से आठ विकेट कंफर्म है कि गिरेगा ही गिरेगा। अब हम बात करें कि स्कोरिंग पैटर्न, तो हमें एक चीज़ समझना है कि यहाँ पर न्यूजीलैंड जैसी टीम भी एक सौ अड़तालीस रन बनाई है, सात विकेट इनके भी गिरे हुए हैं। आयरलैंड भी यहाँ पर एक सौ पचास रन बनाई है, आठ विकेट गिरे हैं। नीदरलैंड, यूएई, यानी कि लगभग यहाँ पर हम मान के चलते हैं कि एक सौ चालीस से एक सौ साठ के बीच में हमें रन देखने को मिल सकता है फर्स्ट इनिंग में। मतलब एवरेज जो स्कोर होगा आपको यहीं पर एक सौ पैंतालीस चालीस के आसपास ही होगा। लेकिन हम बात करते हैं कि फर्स्ट इनिंग में जो टीम है वो कितने रन बनाएगी, तो एक सौ चालीस से एक सौ साठ के आसपास में रन बनेगा। विकेट्स की बात करें तो यहाँ पर ये बात समझ लीजिए कि चार से आठ विकेट फर्स्ट इनिंग में गिरेंगे। स्पिनर्स यहाँ पे आपको विकेट लेते हुए दिखाई दे रहे हैं। देख रहे हैं ना, देखिए पाँच विकेट, दो, तीन, चार, चार, तीन, यानी किसी भी कंडीशन में तीन से पाँच विकेट स्पिनर्स को यहाँ पर मिलेगा फर्स्ट इनिंग में। और वही सेम कंडीशन यहाँ पे फास्ट बॉलर्स को भी देखने को मिल रहा है। दोनों को लगभग लगभग बराबर है, कभी स्पिनर्स ज़्यादा ले रहे हैं, कभी फास्टर्स ज़्यादा ले रहे हैं, लेकिन दोनों को बराबर हिस्सेदारी है। अब इस चीज़ को हमें समझना पड़ेगा कि दोनों ही टीम से स्पिनर्स कौन स्ट्रांग है। मतलब कि जैसे कि अगर स्कॉटलैंड को देखते हैं तो स्कॉटलैंड में क्या है, स्पिनर्स स्ट्रांग है या फिर फास्टर्स स्ट्रांग है, वो डिपेंड करता है। और अच्छा, तीसरी चीज़ एक और चीज़ पे डिपेंड करता है कि दोनों ही मैच टीम के तरफ से सबसे ज़्यादा बॉलिंग करने वाले कौन है। जो बॉलिंग करेगा वही विकेट लेगा। अगर मान लो दो स्पिनर हैं और उनको विकेट मतलब बॉलिंग ही नहीं डाल रहे हैं, दो से तीन ओवर डाल रहे हैं, तो उनको विकेट्स कहाँ से मिलेंगे, नहीं मिलेंगे। तो ये दोनों सिचुएशंस हमको समझना पड़ेगा। अब बात कर लेते हैं सेकेंड इनिंग में। सेकेंड इनिंग में यहाँ पर टीम दो बार ऑल आउट भी हुई है। इसके बाद यहाँ पे नौ विकेट, आठ विकेट, दो विकेट पर यहाँ पर चेस हुआ, तीन विकेट पर चेस हुआ। तो एक बात तो क्लियरली हमें समझ में आ, आ रही है कि यहाँ पर जो मैचेस चेस हुए हैं वो दो से तीन विकेट पर ही चेस हुए, नहीं तो ओवरऑल कंडीशन यहाँ पर रन चेस नहीं कर पा रही है कोई भी टीम। स्कॉटलैंड भी यहाँ पर जब नीदरलैंड एक सौ सड़सठ रन बनाया था आठ विकेट पर, तो स्कॉटलैंड भी यहाँ पर जो है एक सौ छब्बीस रन बनाई है, दस विकेट गिरे हैं। अब समझते हैं सेकेंड इनिंग में थोड़ा सा स्पिनर्स को कम हेल्प मिल रहा है। सेकेंड इनिंग में सेकेंड इनिंग में स्पिनर्स को थोड़ा सा कम हेल्प मिल रहा है, लेकिन सेकेंड इनिंग में फास्ट बॉलर्स को ज़्यादा विकेट मिल रहा है। तो ये एक कंडीशन हमें समझना पड़ेगा। और सेकेंड इनिंग में ये मानकर चलते हैं कि अगर रन चेज हुआ, रन चेज हुआ तो दो से चार विकेट गिरेंगे, और अगर चेज नहीं हुआ तो आठ से दस विकेट भी गिर सकते हैं। ये कंडीशन होगा स्कोरिंग पैटर्न जो है हमारा द हेग के ग्राउंड पर। यहाँ तक आप लोगों को आई होप मुझे लग रहा है आप लोगों को समझ में आ गई होगी कि यहाँ पर किस तरीके से स्कोरिंग पैटर्न जो है वो काम कर रहा है। यानी कि सेकेंड इनिंग में थोड़ा सा मुश्किल है यहाँ पर चेस करना, लेकिन टीम अगर चेस कर पाएगी तो दो से तीन विकेट पर। क्लियर। अब आइए हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और समझते हैं कि फर्स्ट इनिंग की जो बैटिंग ऑर्डर है वो किस तरीके से यहाँ पर चल रही है। अगर फर्स्ट इनिंग की बैटिंग ऑर्डर की बात की जाए तो देखिए, समझने की कोशिश कीजिएगा। लास्ट जो मैच हुआ यहाँ पर ग्यारह रन और ग्यारह रन दोनों ओपनर ने बनाया। इसके पहले दोनों ओपनर यहाँ पे अच्छा खासा खेल कर गए, इसके बाद यहाँ पर खेल कर गए, बाकी एक ओपनर यहाँ पर आपको लगभग अगर देखा जाए तो कोई एक ओपनर जो है आपको अच्छा खासा खेलकर दिखाई दे रहा है। लेकिन एक और चीज है जो हैरानी की बात यह है कि अभी तक पिछले पाँच छः मैच के अंदर तीन नंबर का खिलाड़ी आप देख रहे हैं कितनी बार फ्लॉप हुआ है, सिर्फ एक बार लास्ट मैच में चालीस रन बनाया, नहीं तो कंटिन्यू इस ग्राउंड पे तीन नंबर का खिलाड़ी फ्लॉप होके जा रहा है। हमें रोटेशन करना पड़ेगा, डिपेंड करता है कि वो तीन नंबर का खिलाड़ी कौन होगा जो यहाँ पर खेलने के लिए आएगा। इसके बाद चार नंबर के खिलाड़ी की बात करते हैं, एक बार थर्टी नाइन बनाया, एक बार फिफ्टी थ्री, बाकी के टाइम पे कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं है। पांच नंबर खिलाड़ी बाईस, पच्चीस, चौदह, छब्बीस, आठ और दस, यहां पर भी कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं है, सिर्फ तीन मैच में ठीक ठाक है। तो अब एक चीज जो आप लोगों को समझना है, हमें दोनों ओपनर को रखना है या दोनों में से एक को। और अब समझिएगा कि सिचुएशन क्या है। देखिए दोस्तों, बहुत सारे लोग इस बात को समझते ही नहीं है कि हमें किस तरीके से कॉम्बिनेशन सेट करना है। देखिए यहाँ पर एक ओपनर चला, दोनों नहीं चले। यहाँ पर दोनों ओपनर चला तो तीन नंबर का प्लेयर नहीं चला। यहाँ पर एक ओपनर चला फिर भी तीन नंबर का नहीं चला। यहाँ पर दोनों ओपनर चले हैं तो भी तीन नंबर का नहीं चला, लेकिन यहाँ पर दोनों ओपनर नहीं चले हैं तो तीन नंबर का खिलाड़ी जो है खेल कर गया है। यानी कि अगर आपको दोनों ओपनर फ्लॉप करने हैं तो आपको तीन नंबर के खिलाड़ी को अपनी टीम में रखना पड़ेगा, नहीं तो अगर आप एक को ड्रॉप करते हैं तो फिर तीन नंबर के खिलाड़ी के साथ आप रोटेशन में जा सकते हैं। ठीक है, तो ये एक कंडीशन हो गया। इसके बाद आपके पास जो ऑप्शन बचता है ना वो चार, पांच और छह, इनमें से किसी दो खिलाड़ी को हमें टीम में रखना पड़ेगा। कंडीशन देखिए, हर मैच में कितने खिलाड़ी जो हैं आपको रन बनाते हुए दिखाई दे रहे हैं। देखिए यहाँ पर दोनों को लेकर चलते हैं, यहाँ पर एक हो गया, दो हो गया, तीन हो गया, यहाँ पर एक और दो। यानी कि इस ग्राउंड पर ओवरऑल जो कंडीशन हमें दिखाई दे रहा है वो यही है कि दो प्लेयर, मिनिमम दो प्लेयर तो हमें बैटिंग से रखना पड़ेगा फर्स्ट इनिंग में, मैक्सिमम तीन प्लेयर भी हो सकते हैं, बाकी के उतने रन बनाएंगे जो कि dream team में नहीं आ सकते। समझ गए? अब इसकी तो जो हमें रोटेशन किस तरीके से करना होगा उसको समझते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं यहाँ की जो पॉसिबल प्लेइंग इलेवन है वो क्या हो सकता है आयरलैंड से, और पॉसिबल प्लेइंग जो है वो है यहाँ पर स्कॉटलैंड की तरफ से। बात करते हैं आयरलैंड की तरफ से, दो ऑप्शन है हमारे पास, बेलब्रिनी और स्टर्लिन। पी पी स्टर्लिन और एंडी बेलब्रिनी, ये दोनों ओपनिंग करने आएंगे। एल टक्कर जो है वो तीन नंबर पर खेलने आएंगे और ये एक विकेट टीकर है, सॉरी विकेट कीपर है। तो अब देखिए यहाँ पर एक चीज जो समझने की क्या जरूरत है कि यहाँ पर शुरू से लेके एंड तक आप एक चीज समझिएगा कि आयरलैंड के तरफ से लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन जो है वो नहीं है। ठीक है, तो एक चीज जो हमें ये समझना होगा फिर कि स्कॉटलैंड की तरफ से शायद ऑफ ब्रेक बॉलर को उतना मौका नहीं मिलेगा जो अब जैसे एम लिस्क हमेशा बॉलिंग करते हुए दिखाई देते हैं, ये नहीं करेंगे, लेकिन आपको मार्क वाट जो है ये बॉलिंग करते हुए दिखाई देंगे। यहां से जो है सी ग्रीव्स जो है ये बॉलिंग करते हुए दिखाई देंगे क्योंकि ये लेग स्पिनर है। तो ये दो के फुल बॉलिंग करने के चांसेज होंगे, बाकी ये चार है, इन्हीं में से सारा बंटवारा होगा। अब समझते हैं यहाँ पे कि क्या होगा। आप तो या तो या आप दोनों ओपनर को एक साथ जाओ, नहीं तो दोनों में से किसी एक के साथ जा सकते हैं। अब चूंकि एक और चीज है, क्योंकि मैं पहले से इन चीजों को फॉलो करते हुए आ रहा हूं इन लोगों को, तो बैलब्रिनी जो है वो पहले उसके रिकॉर्ड इतने अच्छे नहीं थे, हमेशा दस रन, पांच रन, दो रन, जीरो पे आउट हो जाता था। लेकिन इस टाइम पे बैलब्रिनी ने थोड़ा सा खेलने का तरीका बदला है, तो कई बार हालांकि सबसे अगर अच्छा अगर सबसे अच्छा खेलने की बात करें तो ये सेकेंड इनिंग में जो है बहुत बढ़िया खेल कर जाता है, बट फर्स्ट इनिंग में कई बार ये जल्दी भी आउट होता है। तो हमारे पास दो ही ऑप्शन है। देखिए पॉल स्टर्लिंग भी जो है ना फर्स्ट बैट में अच्छा खेलता है। अब हमें या तो दोनों को रखना है, समझिएगा, या तो दोनों को रखेंगे या फिर दोनों में से किसी एक को रखेंगे। क्लियर है? अब समझते हैं यहां से कि लॉरेन टक्कर जो है तीन नंबर के खिलाड़ी, अगर आप दोनों को रखेंगे तो फिर टक्कर को अपने टीम से ड्रॉप कीजिएगा, और अगर दोनों में से या तो अगर दोनों को ड्रॉप कीजिएगा तो फिर एल टक्कर को रखिएगा। अब आपके पास तीसरा ऑप्शन बचता है हैरी टेक्टर, कैम्फर और डॉकरेल, इन्हीं तीनों में से किसी दो प्लेयर को हमें अपने टीम में रखना होगा। अब वो भी सिचुएशन होगा, समझिए हम क्या करेंगे, जैसे मान लेते हैं यहां से स्टर्लिन को ले लिया, हैरी टेक्टर को ले लिया और डॉकरेल को ले लिया, ये तीन खिलाड़ी ले लिया। इसके बाद नेक्स्ट क्या कीजिए, स्टर्लिन को लीजिए, कैम्फर को लीजिए और हेक्टर को लीजिए, ठीक है। ये एक तीस, दू, दूसरा कॉम्बिनेशन। सेम कंडीशन आपको बैलब्रिनी के साथ करना है और यहाँ पे पी एल स्टर्लिन को ड्रॉप कर दीजिए। नहीं तो आप इन दोनों को ले लीजिए, बैलब्रिन स्टर्लिन दोनों को, टक्कर को ड्रॉप कर दीजिए और टैक्टर को ले लीजिए, ठीक है। तो हैरी टेक्टर यहाँ पे ठीक ठाक परफॉर्म कर जाएगा, तो दो एक तीन, तो हमारे पास मिनिमम दो और मैक्सिमम तीन जो बैट्समैन है हर हाल में अपने टीम में रखना पड़ेगा। सेम कंडीशन यहाँ पर हमें स्कॉटलैंड के तरफ से भी देखने को मिल रहा है। यहाँ पर देखिए ओ हैरिस जो, ओ हेयर्स जो है ये उतना अच्छा उसका परफॉर्मेंस नहीं होता है, और यहाँ पर लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन एक है, इसके बाद सीधा यहाँ पर मार्क वाट है, बाकी कुछ ज़्यादा यहाँ पर लेफ्ट हैंडेड नहीं है। तो यहाँ से भी ऑफ ब्रेक आपको कोई नहीं दिखाई दे रहा है, स्टर्लिंग बॉलिंग नहीं करेंगे, अगर कोई करेगा तो जी डॉकरेल कर सकता है, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स, और जी डिलेनी कर सकता है, लेग स्पिनर है। और एक इसके बाद यहाँ पर बेन वाइट है, ये भी लेग स्पिनर है और ये भी कर सकता है। अब यहाँ से समझिएगा कि इनमें से कौन-कौन से ऐसे प्लेयर हैं, ये सारा कुछ आपको आगे बताने वाला हूँ, सब कुछ आगे बताने वाला हूँ। यहाँ से ओ हेयर्स का कुछ खास रिकॉर्ड नहीं है, फिर भी अगर ओपनिंग जोड़ी यहाँ पर ठीक ठाक चल रही है तो हमारे साथ एक सीन हो सकता है, क्योंकि देखिए जो हमें यहाँ पर देखना है कि मार्क डायर बहुत ही बेहतरीन बॉलर है, फिन हैंड भी बहुत बेहतरीन बॉलर है, बी मैकार्थी भी बहुत बेहतरीन बॉलर है, और ये आपको मार्क डायर ओपनिंग में देख सकते हैं, पावर प्ले के अंदर बॉलिंग करते हुए देख सकते हैं। तो हो सकता है कि यहाँ से ये एक दो विकेट लेकर चले जाए। तो यहाँ से आप एक काम कर सकते हैं, अगर आपको ज़्यादा रिस्क नहीं लेना है, ठीक है, तो आप इनको जैसे मान लीजिए कि ओ हेयर्स को ड्रॉप कर दीजिए और सी टेयर को ड्रॉप कर दीजिए। लेकिन यहाँ पे आपके सामने प्लेइंग इलेवन में दो प्लेयर दिखाई दे रहे हैं, एक सी टेयर है और एक है जी मुनसे। अगर जी मुनसे खेलेगा तो आपको रखना पड़ेगा, समझ लीजिएगा, जी मुनसे अगर खेलेगा तो आपको रखना पड़ेगा। तो हमने क्या किया, मान लीजिए कि जी मुनसे खेलता है तो हमने एक ओपनर को ले लिया, इसके बाद बैरिंगटन को ले लिया, ठीक है, इसके बाद एम क्रॉस को ले लिया, ये तीनों को ले लिया, एक को ड्रॉप कर दिया, एक ओपनर को ड्रॉप करके इन तीनों को ले लिया। नहीं तो एक कंडीशन और होगा, अगर आप इन दोनों को रख रहे हैं, ओ हेयर्स और सी टीयर या फिर जी मुनसे, इन दोनों को रखेंगे तो फिर आपके सामने रिकी बैरिंगटन को ड्रॉप करके सीधा मैट क्रॉस को रखना पड़ेगा, और ये भी एक विकेट कीपर है।
तो ये एक कंडीशन होगा, इसी तरीके से हमें टीम रेडी करना होगा, नहीं तो आपके सामने तीन प्लेयर और हैं, ठीक है, ये भी अच्छे बैट्समैन हैं, ये भी मतलब ऑलराउंडर हैं, बट अच्छे तरीके से बैट्समैन बैटिंग कर लेते हैं। तो यहाँ से भी हमारे सामने या तो मार्क वाट हो गया या सी ग्रिप्स हो गया, इन दोनों में से किसी एक के साथ आप रोटेशन डाल सकते हैं। जैसे कि आपने यहाँ से इन दोनों में से किसी एक को ले लिए, ठीक है, यहाँ से आपने रिकी बैरिंगटन को ले लिए और जी मुंसे को ले लिए, एक ये रोटेशन हो गया। फिर आपके सामने हो गया, अगर ये दोनों खेलते हैं तो दोनों में से किसी एक को उठा लिया, फिर मैट क्रॉस को ले लिया और फिर आपने सी ग्रिप्स या फिर मार्क वाट को ले लिया। ये कंडीशन आपको यहाँ पर अप्लाई करना पड़ेगा। बाकी की चीज़ें कौन कैसा खेलता है ये भी रिकॉर्ड मैं आपको आगे बताने वाला हूँ। कॉपी पेन ले लीजिए और एक बार इसको लिखिए और देखिए, समझिए कि किस तरीके से सारे सिनारियो यहाँ पर होने जा रहा है। बहुत बढ़िया मैच है, अगर अच्छे से खेला जाए तो रैंक, रैंक जो है वो अच्छा आ सकता है यहाँ पर। अब समझते हैं फर्स्ट इनिंग बॉलिंग ऑर्डर जो है वो क्या है। देखिए यहाँ पर समझने के लिए आईपीएल मैंने, मैंने उस तरीके से नहीं किया था, थोड़ा सा डिटेल्स के साथ आपके सामने लिखा है। मैंने लिखा है left arm fast, right arm fast, right arm fast medium, F लिखा है ना, right arm, right arm fast medium bowler, right arm fast medium bowler, right arm medium. देखिए दोस्तों तीन तरह के बॉलर होते हैं, आप dream11 में भी चेक कर सकते हैं, हर बॉलर एक ही तरह का नहीं होता। राइट हैंड से फेंकने वाला जो बॉलर है वो एक ही तरह के सारे बॉलर नहीं होते। एक होता है जो राइट आर्म फास्ट, जिसके अंदर गति होती है, स्पीड होता है, बट वेरिएशंस उसके अंदर नहीं होते, ठीक है। तीसरा एक जो है राइट आर्म फास्ट मीडियम, इसके अंदर स्पीड भी होती है और वेरिएशंस भी होता है। और तीसरा होता है राइट आर्म मीडियम, इसके अंदर इतना स्पीड नहीं होता लेकिन इसके अंदर वेरिएशंस होते हैं और स्लो विकेट पर सबसे ज्यादा विकेट लेकर कौन जाता है, राइट आर्म मीडियम बॉलर। अब यहां पर हम देखते हैं कि किसे किसे कितने विकेट मिल रहे हैं। सबसे पहले यहां पर अभी तक लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर ने अभी तक यहां पर नहीं खेला है तो उसके कोई रिकॉर्ड सामने नहीं है। लेकिन अगर जो सबसे पहली जो बात है तो हम देखते हैं राइट आर्म फास्ट मीडियम, एक बॉलर ऐसा है जो कि right arm fast medium bowler है, उसको हर हाल में यहां पर विकेट मिल रहा है। देख रहे हैं दो विकेट, दो विकेट, दो विकेट, तीन विकेट भी लेकर गया हुआ है। और दूसरा एक राइट आर्म फास्ट बॉलर भी है जिसको एक विकेट, सिर्फ एक बार विकेट नहीं मिला, दूसरी बार विकेट मिल रहा है। इसके बाद बात कर लेते हैं लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स, जो कि कंटिन्यू विकेट लेके जा रहा है। यहां पर विकेट लेके सिर्फ एक बार नहीं मिला, बाकी के टाइम पे यहां पर लास्ट मैच में तीन विकेट लेके गया, दो विकेट, दो विकेट, एक विकेट। तो ये थोड़ा सा यहां पर सिनारियो जो है ना वो चल सकता है। अब इसमें हम कैसे बदलेंगे, ये देखिए यहां पर लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स भी बॉलर जो है विकेट लेके गया है। कंडीशन समझिए, देखिए इसमें left arm orthodox, left arm orthodox, दोनों लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स यहां पर पिछले लास्ट मैच में फर्स्ट इनिंग में कि एक ने एक लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर दो विकेट लेके गया और दूसरे ने तीन विकेट लेके गया और एक विकेट लेके कौन गया, right arm fast medium bowler. अब हमें इसी तरीके से जो है ना अपनी टीम में रोटेशन डालना पड़ेगा। वो कैसे होगा इसको समझते हैं।
बाकी चार्ट आपके सामने है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अब देखिए, अगर इसको हम देखें थोड़ा सा सिनारियो को समझते हैं तो बॉलर्स पे सीधा बॉलिंग सेक्शन में आते हैं। मान लेते हैं कि आयरलैंड की टीम जो है वो पॉसिबल प्लेइंग इलेवन की तरफ से ये जो है बॉलर बॉलिंग फर्स्ट कर रहे हैं। हमारे पास यहाँ से सबसे पहला अगर कोई इंपॉर्टेंट हो सकता है तो वो होगा जी डॉकरेल, क्योंकि हमने एक चीज देखा कि यहाँ पर लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स को विकेट मिल रहा है, ठीक है, तो हमने एक ऑर्थोडॉक्स उठा लिया। दूसरा राइट आर्म मीडियम या राइट आर्म फास्ट मीडियम, तो हमारे सामने एक ही है, वो है या तो मार्क अडायर जो कि right arm fast medium bowler है, तो इसको उतना विकेट शायद नहीं मिल पाएगा। तो हमारे सामने ऑप्शन क्या होगा, हम कैसे रोटेशन करेंगे, तो या तो फिन हैंड या बी मैकार्थी। मान लीजिए कि हमने बी मैकार्थी को ले लिया और हमने जी डॉकरेल को ले लिया, ये दो प्लेयर ले लिए। तीसरा प्लेयर हो सकता है बी वाइट, क्योंकि ये भी एक स्पिनर है और यहाँ से भी राइट हैंडेड बैट्समैन जो हैं वो ज़्यादा हैं, तो राइट हैंडेड बैट्समैन ज़्यादा हैं तो ये कंफर्म है कि बी वाइट जो है वो चार ओवर करके जाएगा। तो हमारे सामने तीसरा ऑप्शन हो गया कौन कौन, जी Dockrell, B McCarthy, Ben White. फिर तीसरा ऑप्शन होगा हमारे सामने बेन वाइट और फिन हैंड और जी डॉकरेल। फिर आप क्या कर सकते हैं, बी वाइट, फिन हैंड और मार्क अडायर, इन तीनों को भी ले सकते हैं। जी डॉकरेल को आप रोटेट कर लीजिएगा। क्यों? क्योंकि एक बार ऐसा भी हुआ है ना यहाँ पर कि जब लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स को कोई विकेट नहीं भी मिले हुए हैं। तो हमें क्या करना पड़ेगा, इन सारे सिनारियों को समझते हुए प्लेयर्स को रोटेट करना पड़ेगा। ये भी मैं आपको आगे बताऊंगा कि किसके विकेट लेने की क्षमता ज़्यादा है, कौन से दोनों हेड टू हेड में भी अच्छा है, तभी हम डिसाइड कर पाएंगे कि किसे हमें रोटेट रोटेशन में डालना होगा। सेम चीज़ स्कॉटलैंड के तरफ से, यहाँ से राइट आर्म फास्ट मीडियम में एक प्लेयर है वो सी सोल है, दूसरा हो सकता है जी मेन, हमारे सामने ये दोनों हैं, तीसरा है मार्क वाट। तो हमारे सामने क्या करना है, एक हमने मार्क वाट को उठा लिया, दूसरा प्लेयर हमने उठा लिया सी सोल को, तीसरा आपको लेना होगा तो या तो सी ग्रीव्स या जी मेन, इन तीनों में से रोटेशन कीजिएगा। दूसरा सी सेल को ड्रॉप करके आप ए शरीफ खेलता है तो ए शरीफ को ले सकते हैं। बी कुरे जो है वो लेफ्ट आर्म फास्ट मीडियम है, हालांकि अभी तक नहीं आया है, तो हमें रोटेशन में डालना पड़ेगा। तो ये इस तरीके से जो है बॉलर्स को हमें रोटेट करना पड़ेगा। ये बात दिमाग में रखिएगा कि आ, मैं आपको दिखा देता हूं कि दोनों ही साइड से, मतलब फर्स्ट इनिंग में अगर ध्यान से देखा जाए तो हमें कितने बॉलर्स रखने की जरूरत पड़ेगी। अगर इसकी बात करें तो फर्स्ट जब मैच हुआ तो यहाँ पर एक, दो और तीन बॉलर हमें रखना था, यहाँ पर दो और एक, हालांकि विकेट सील लेकर गए हुए हैं लेकिन दो दो विकेट के रेशियो हम सबसे पहले देखते हैं। और यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, तो एक चीज जो साफ तौर पे दिखाई दे रहा है कि मिनिमम दो मैक्सिमम तीन जो बॉलर है हमें फर्स्ट इनिंग में रखना पड़ेगा। यानी कि फर्स्ट इनिंग की अगर तरीके से देखा जाए तो तीन बैट्समैन प्लस तीन बॉलर यानी कि टोटल छह होते हैं, ठीक है, या फिर दो बैट्समैन तीन बॉलर, ये आप ये रोटेशन करके जा सकते हैं। इसी तरीके से आपको जाना पड़ेगा, या फिर तीन बैट्समैन दो बॉलर, ये ही रोटेशन यहाँ पर काम करेगा, इससे ज़्यादा हमें जाने की जरूरत नहीं है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि चार बैट्समैन रख दीजिए, चार बॉलर रख दीजिए, तो वो चीज़ें चलने वाली नहीं है। क्लियर है ये कॉन्सेप्ट? ठीक है। अब समझते हैं कि सेकेंड इनिंग का जो बैटिंग ऑर्डर है वो किस तरीके से यहाँ पर चला। लेकिन सेकेंड इनिंग में थोड़ा सा अलग सिनारियो हमें देखने को मिल रहा है कि यहाँ पर कम से कम एक ओपनर तो ऐसा है जो कि कंटिन्यू फ्लॉप होके जा रहा है। एक ओपनर हमें यहाँ पर फ्लॉप होते हुए दिखाई दे रहा है, ठीक है। दूसरा ओपनर यहाँ पे पैंसठ भी बनाया, पचहत्तर भी बनाया और एक बार तैंतीस। बाकी दो तीन बार ऐसा हुआ है कि जब दोनों ओपनर भी फ्लॉप हुए हैं। तो हमें क्या करना पड़ेगा, या तो दोनों ओपनर को हम फ्लॉप करेंगे या फिर दोनों में से किसी एक को लेकर जाएंगे। अगर आप एक को लेकर जाते हैं या दोनों को फ्लॉप करते हैं, समझिएगा, या तो आप एक के लेकर जा रहे हैं या फिर दोनों को फ्लॉप कर रहे हैं। तो देखिए यहाँ पर क्या हुआ है, तीन नंबर के प्लेयर ने अच्छा खासा पारी खेल कर गया और जब तीन नंबर का प्लेयर चला तो चार नंबर का प्लेयर सिर्फ एक बार चला है, बाकी के टाइम पे जब तीन नंबर नहीं चला तो चार नंबर का प्लेयर चला। मतलब साफ है, या तो तीन नंबर या फिर चार नंबर, दोनों को एक साथ हम नहीं रखेंगे। इसके बाद किसी का कुछ खास रिकॉर्ड हमारे सामने नहीं आ रहा है। एक बार ये सिर्फ पांच नंबर का जो प्लेयर है 49 रन बनाया है। तो ये बात हमें समझ में आ गई कि अगर आप दोनों ओपनर को रखे रखते हैं तो तीन चार पांच में से किसी दो को रखेंगे। अब समझते हैं कि यहां पर टोटल सेकेंड इनिंग में बैटिंग से सेकेंड इनिंग में बैटिंग से कितने बैट्समैन हमारे पास आ रहे हैं। यहां पर एक, यहां पर दो, यहां पर एक, यहां पर दो, यहां पर दो और यहां पर तीन, यानी कि हमें दो सब, अगर ज्यादातर चांसेस हमें दिखाई दे रहा है कि सिर्फ दो बैट्समैन ही चल रहे हैं, नहीं तो तीसरा ऑप्शन थोड़ा सा बाद में आ रहा है, लेकिन कम से कम दो हमें रखना पड़ेगा। दो के साथ भी हम जा सकते हैं, मैक्सिमम तीसरा भी लेके जा सकते हैं। मैक्सिमम जो है वो बहुत कम टाइम होगा, ठीक है, मैक्सिमम जो होगा वो बहुत कम टाइम होगा, यानी कि तीन प्लेयर जो है एक बार चला है, बाकी के ज़्यादातर हम दो प्लेयर यहाँ पर हमें दिखाई दे रहा है। अब आइए थोड़ा सा हम लोग इस सिनारियो को आ, प्लेइंग इलेवन से समझ लेते हैं। इस इस सीन को हम लोग प्लेइंग इलेवन से समझते हैं। तो प्लेइंग इलेवन क्या कहता है उसके अकॉर्डिंग थोड़ा सा देखते हैं कि अगर सेकेंड इनिंग में टीम जाती है आयरलैंड तो फिर हमारे पास ऑप्शन बचता है कि हम दोनों को ही ड्रॉप कर दे, नहीं तो सीधा एंडी बैलब्रिन को उठा लेंगे। उस केस में हम लोग पॉल स्टर्लिन को ड्रॉप कर देंगे, फिर हम लोग एल टक्कर को ले लेंगे और हैरी टेक्टर को, फिर कुर्तिस कैंपर, जी डॉकरेल, इन सबको रोटेट कर लीजिए या फिर छोड़ दीजिए, नहीं तो आप इन दोनों को ही ड्रॉप करो, ठीक है, फिर तीनों को ड्रॉप कर दो, एल टक्कर को भी ड्रॉप कर दो, फिर आप ले लो हैरी टेक्टर, कुर्तिस कैंपर और जी डॉकरेल, इन तीनों को उठा लीजिए। ये एक कॉम्बिनेशन सेट कर सकते हैं। तीसरा कॉम्बिनेशन यहां से एंडी बैलब्रिन, हैरी टेक्टर और जी डॉकरेल, ठीक है, ये एक दो तीन, तीन बैट्समैन हमने उठा लिए, ठीक है। नहीं एक और कॉम्बिनेशन हो सकता है, सीधा हैरी टेक्टर और कुर्तिस कैम्फर, सिर्फ दोनों के साथ, या फिर हैरी टेक्टर और जी डॉकरेल, ये दोनों के साथ भी जा सकते हैं। ये एक कॉम्बिनेशन सेट कीजिएगा सेकेंड इनिंग में।
यहां से बात कर लेते हैं स्कॉट स्कॉटलैंड की, ठीक है। तो स्कॉटलैंड के तरफ से आप या तो दोनों को ड्रॉप करो, फिर आप रिकी बैरिंगटन को ले सकते हैं, तीन नंबर का प्लेयर, फिर इन दोनों में से किसी एक के साथ जा सकते हैं, या तो मैट क्रॉस, यानी कि कॉम्बिनेशन सीधा बैठाइए ना, बैरिंगटन और एम क्रॉस दोनों को एक साथ रख लीजिए बस, और किसी को मत रखिए। तीसरा कॉम्बिनेशन सेट करना होगा बैरिंगटन, मैट क्रॉस और सीधा मार्क वाट, ठीक है। तो ये कंडीशन हमारा सेकेंड इनिंग में अप्लाई हो सकता है और इसी तरीके से हमें रोटेशन अपने टीम के लिए करना पड़ेगा। सेकेंड इनिंग की जो बॉलिंग ऑर्डर है वहां पर क्या सिनेरियो हो रहा है एक बार देख लेते हैं। देखिए यहां पर सेकेंड इनिंग में कम से कम कितने बॉलर्स आ रहे हैं सबसे पहले हम ये देख लेते हैं। यहां पर देखिए तीन चार, फिर यहां पर तीन चार, ठीक है। मतलब कि एक बात तो तय है, हम जो चीज देख रहे हैं उसके अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो देखिए दोस्तों यहां पर right arm fast medium bowler, right arm fast medium या राइट आर्म मीडियम जो बॉलर है वो यहां पर चार चार विकेट भी, देखिए एक बार राइट आर्म फास्ट मीडियम ने चार विकेट लिया, एक बार राइट आर्म मीडियम ने लिया चार विकेट, फिर राइट आर्म मीडियम ने तीन विकेट लिया, यानी कि किसी भी तरीके से right arm fast medium bowler यानी कि कम से कम दो या तीन भी हम रख सकते हैं right arm fast medium bowler को। अगर स्पिनर्स की बात करें तो यहां पर लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स जो है एक एक विकेट लेके गया है, सिर्फ एक बार दो विकेट लेके गया, और लेग स्पिनर जो है एक बार तीन विकेट, बाकी के टाइम पे एक एक विकेट मिला है, बाकी दो बार विकेट नहीं मिला है। तो हम एक चीज समझ लेते हैं कि हमें यहां पर सेकेंड इनिंग में कम से कम दो राइट आर्म फास्ट बॉलर को अपने टीम में रखना पड़ेगा। कितने? दो, कम से कम दो। तीसरा भी रख सकते हैं, तीसरा भी रख सकते हैं, और तीसरा को अगर नहीं रखिएगा तो आप क्या कीजिएगा, मान लीजिए कि दो राइट आर्म फास्ट बॉलर रख लीजिए, राइट आर्म फास्ट बॉलर जो है वो दो रख लेते हैं, और एक तीसरा या तो लेग स्पिनर या फिर लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स, ठीक है, या फिर लेग ब्रेक, ये आप कंडीशन यहाँ पर कर सकते हैं। राइट आर्म फास्ट बॉलर को हमने दो ले लिया, ये कंडीशन यहाँ पे अप्लाई कर लीजिएगा। देखिए कैसे, अब अगर आयरलैंड की टीम अगर सेकेंड बॉल जाती है तो राइट आर्म मीडियम में एक हो गया बी मैकार्थी, दूसरा हो गया फिन हैंड, हमने इन दोनों को उठा लिया। तीसरा ऑप्शन हमारे सामने आ गया बेन वाइट, हमने तीनों को ले लिया, एक दो तीन, ठीक है। अब हम तीसरा कंडीशन समझते हैं, हमने मार्क अडायर को उठा लिया, बी मैकार्थी को उठा लिया और सीधा यहां पर right arm medium Curtis Campher को उठा लिया, ये तीन बॉलर हो गए। तीसरा कंडीशन मार्क अडायर और बी मैकार्थी और सीधा बेन वाइट, ठीक है, ये तीन, यानी कि इन सबको रखने की जरूरत नहीं है। एक बात समझिएगा, ये ऐसा बहुत सारे लोग गलती करते हैं कि सारे बॉलर्स को उठा लेंगे, सारे बॉलर्स को उठाने की जरूरत नहीं है, बहुत कम टाइम ऐसा होता है। हमें मिनिमम दो, मैक्सिमम तीन, और दो कम से कम हमें right arm fast medium bowler को रखना ही पड़ेगा अपनी टीम में, जो कि सबसे ज्यादा विकेट्स लेके इस ग्राउंड पे जा रहे हैं। सेम कंडीशन आपको यहां से वही दिखाई दे रहा है, एक हो गया एस शरीफ, दूसरा हो गया सी सोल और तीसरा हो गया आपके यहां से एक राइट आर्म है बैरिंगटन, ठीक है। राइट आर्म फास्ट मीडियम पर फोकस करना है दोस्तों, राइट आर्म फास्ट मीडियम पर देख लीजिए, ठीक है। राइट आर्म फास्टर अलग हो जाता है, यानी कि जब सेकेंड इनिंग में विकेट्स मिल रहा है तो राइट आर्म फास्ट मीडियम को ज़्यादा मिल रहा है, यानी कि थोड़ा सा विकेट स्लो हो रहा है तो जो वेरिएशंस वाले बॉलर है उन्हीं को ज़्यादा विकेट मिल रहा है। इसीलिए हम लोग फोकस कहाँ करेंगे, right arm fast medium bowler पे। और ये लोग कौन कौन हैं वो right arm fast medium bowler मैंने आपको दिखा दिया। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब समझते हैं कि आयरलैंड के जो बैट्समैन हैं वो 2024 में कौन कैसा खेला उसके बारे में थोड़ा सा हम लोग चर्चा कर लेते हैं। देखिए बैलब्रिनी को मैंने क्या बोला था, बैलब्रिनी के बारे में क्या बोला था। देखिए सेकेंड इनिंग में सबसे हाईएस्ट स्कोर 77 आया, फिर 45 आया, बाकी फर्स्ट इनिंग में 11 पे आउट, फर्स्ट इनिंग में 16 पे आउट, फर्स्ट इनिंग में एक बार 45 भी है, फर्स्ट इनिंग में 22 भी है, सेकंड इनिंग में 9 है। तो आप एक चीज देख रहे हैं कि सबसे जो अच्छी पारी आई है ना बैलब्रिनी की, कब आई है, सेकेंड इनिंग में, इसीलिए मैंने बोला सेकेंड इनिंग में। अब देखिए सेकेंड इनिंग में पॉल स्टर्लिन का देखिए एक बार 24 बनाया और एक बार फर्स्ट इनिंग में 25 बनाया, बाकी के सेकेंड इनिंग में दो बार फ्लॉप हुआ और दो बार आपको फर्स्ट इनिंग में भी फ्लॉप हुआ। तो कई बार मतलब ये हिटिंग वाला बैट्समैन है, या तो चलेगा तो चलेगा, नहीं तो सीधा आउट हो जाएगा। इसीलिए इन दोनों के ऊपर अगर आपको भरोसा करना होगा तो बैलब्रिन पे कर सकते हैं, स्टर्लिन पे नहीं। टक्कर की बात करते हैं, पहले तो चार मैच में ये फ्लॉप हुआ और अभी पिछले तीन मैच में बहुत अच्छी पारी खेल कर गया। तो आज के मैच में आप इन पर 50 परसेंट रिस्क ले सकते हैं ड्रॉप करने का। क्लियर। हैरी टेक्टर की बात कर लेते हैं, लास्ट मैच में जीरो पे आउट हुआ, आज ये चल सकता है क्योंकि अभी अभी तक देखिए फर्स्ट इनिंग में छप्पन, फिर सेकेंड इनिंग में जीरो पे, फिर सेकेंड इनिंग में यहाँ पर आप देख रहे हैं सोलह रन पे, फिर यहाँ पर सेकेंड इनिंग में छत्तीस, फर्स्ट इनिंग में तीस, बत्तीस और फिर फर्स्ट इनिंग में तीस। तो कहीं ना कहीं एक खिलाड़ी जो है दोनों ही इनिंग में अच्छा परफॉर्मेंस करके जा रहा है। तीन बार फ्लॉप हुआ, लास्ट मैच में जीरो पे आउट हुआ, आज ठीक ठाक खेल सकता है। कैम्फर का थोड़ा सा फिफ्टी फिफ्टी चांस रहता है, हमेशा अच्छा नहीं खेलते, लेकिन आज ठीक खेल सकते हैं। लास्ट पिछले दो मैच से ये फ्लॉप चले जा रहे हैं। अब बात करते हैं जी डिलेनी, कभी कभार ये लोग जो हैं ये कभी कभार खेलते हैं, जैसे जी डॉकरेल हो गए, देख ले मतलब अच्छी पारी नहीं है। मार्क डायर को रखिएगा क्योंकि ये बैट्समैन जो है, ये बॉलर जो है बहुत अच्छे बार कई बार है अच्छा खासा रन बनाकर गया हुआ है। तो ये ऐसे बॉलर्स को हमें रखना पड़ेगा जो कि जैसे शार्दुल ठाकुर जैसे लोग जो कि कभी भी बैटिंग से अच्छे रन बना के जा सकते हैं, ऐसे बॉलर्स भी यहाँ पर इनके यहाँ से एक मार्क अडायर हो गया, दूसरा जो बॉलर है वो बी मैकार्थी है, वो अच्छा खासा खेलकर जाता है। अब यहाँ से हम लोग समझते हैं कि आयरलैंड के जो बॉलर हैं वो कौन-कौन इंपॉर्टेंट होंगे। मार्क अडायर की बात करते हैं, ये जब भी खेलता है विकेट लेके जाता है, कभी ऐसा नहीं हुआ कि इस खिलाड़ी को विकेट्स नहीं मिले हुए हैं। आप देखिए फर्स्ट इनिंग में तीन विकेट, सेकेंड इनिंग में तीन विकेट, सेकेंड इनिंग में दो विकेट, फर्स्ट एक एक विकेट, यानी कि एक से तीन विकेट का रेशियो तो हमेशा इसका रहता है मार्क अडायर का। बी मैकार्थी की बात करते हैं, लास्ट के दो मैच में विकेट नहीं मिला, उसके पहले ये कंटिन्यू विकेट लेके गया हुआ है। बेन वाइट की बात करते हैं, देखिए ये खिलाड़ी बिल्कुल अलग तरीके का है, या तो विकेट लेता ही नहीं है, कई बार इसको विकेट नहीं मिलता, इसलिए लास्ट के दो मैच में विकेट नहीं मिला, आज मिल सकता है। और ये देखिए सेकेंड इनिंग में एक बार चार विकेट भी लेकर गया हुआ है, तो थोड़ा सा नजर रखिएगा, ठीक है, क्योंकि लास्ट के दो मैच से इसको विकेट नहीं मिले हैं। कुर्ती से कैम्फर कभी मतलब देख रहे हैं तीन बार विकेट नहीं मिला, और लास्ट मैच में दो विकेट मिला है, तो इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। बाकी के ये लोग हैं, फिन हैंड पिछला मैच खेले थे तीन विकेट, आज कोई गारंटी नहीं है कि तीन विकेट इनको मिल ही जाएगा। चलिए अब बात कर लेते हैं स्कॉटलैंड के बैट्समैन कैसे हैं। देखिए जी मून से मैंने क्या बोला, अगर जी मून से खेलेगा तो उसको जरूर रखिएगा। खास तौर से फर्स्ट इनिंग में बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस होता है मुनसे का। ओ हेयर्स देखिए तीन मैच खेला, तीनों ही मैच में फ्लॉप होकर गया हुआ है। मैकुलम खेलेगा नहीं शायद। बैरिंगटन जो है एक बार उनचालीस बनाया सेकेंड इनिंग में और दो बार फर्स्ट इनिंग में फ्लॉप होकर गए हैं। एम लिस्क कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं है। एम क्रॉस, मैंने क्या बोला, एम क्रॉस पे भरोसा कर सकते हैं, विकेट कीपर है। पैंतीस रन फर्स्ट इनिंग में और सेकेंड इनिंग में उनचास रन, तो इंपॉर्टेंट हो सकता है। बाकियों का कुछ खास रिकॉर्ड नहीं है। अगर यहां से स्कॉटलैंड से कोई इंपॉर्टेंट प्लेयर दिखाई दे रहा है तो एक है जी मून से, दूसरा है एम क्रॉस और तीसरा है बैरिंगटन। ठीक है, अब रोटेशन वाला कौन कौन प्लेयर होगा, एम लिस्क और सी ग्रिप्स, ये दोनों प्लेयर। हाँ, एम जोनस अगर खेलेगा तो ट्राई कर लीजिएगा। स्कॉटलैंड के बॉलर्स जो 2024 में अभी तक परफॉर्मेंस कौन कौन अच्छा दिया, एम वाट का देखिए एक बार विकेट नहीं मिला, बाकी के दो बार इसको विकेट मिला हुआ है। जार्विस खेलेगा तो जरूर रखिएगा, कंटिन्यू देखिए तीन तीन विकेट ले, लेकर गया हुआ है। इसका जी मेन एक विकेट दो विकेट, सेकेंड इनिंग में एक बार विकेट नहीं मिले हैं। और इसके बाद जो है बी क्यूरे <clears throat> एक विकेट तीन विकेट एक विकेट, कंटिन्यू विकेट लेने वाला प्लेयर है। सी सोल लास्ट मैच खेला था तो दो विकेट लेके गया। तो यहाँ से जो इंपॉर्टेंट प्लेयर दिखाई दे रहे हैं, एक तो मार्क वाट दिखाई दे रहा है, दूसरा हम अगर जी वेरिस खेलेगा तो रख लीजिएगा, नहीं तो आप बी कैरे भी हो, हो सकता है, सी सोल भी हो सकता है। ये कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं स्कॉटलैंड के तरफ से जो आज, हालांकि मुझे लगता है दोनों ही साइड से आज विकेट्स गिर सकते हैं अच्छे खासे। आयरलैंड के बैट्समैन हेड टू हेड में कौन है जो अच्छा खेलकर जा सकता है? देखिए बैलब्रिनी की बात करते हैं, हेड टू हेड में एक बार सेकेंड इनिंग में चौसठ रन बनाया है, बाकी के टाइम पे सेकेंड इनिंग में फ्लॉप भी हुआ है, लास्ट मैच में भी फ्लॉप हुआ था। और आयरलैंड के तरफ से यहाँ पर ये एक बार फर्स्ट इनिंग में बीस रन, फर्स्ट इनिंग में छह रन, आप देख रहे हैं ना, अगर अच्छी पारी आई है तो सेकेंड इनिंग में ही आई है। पॉल स्टर्लिन एक बार छप्पन रन फर्स्ट इनिंग में, बाकी दो टाइम फ्लॉप होकर गए हैं। एल टक्कर की बात करें, हेड टू हेड में फ्लॉप होकर गया है, इसलिए थोड़ा सा मैंने आपको बोला फिफ्टी परसेंट डाउट रखिएगा इस पर, कंटिन्यू फिक्स मत कीजिएगा। कुर्तिस कैम्फर दो बार खेले हेड टू हेड में, इंपॉर्टेंट प्लेयर आज के मैच में बन सकते हैं। इसके बाद जी डिलेनी दोनों बार हेड टू हेड में खेले हैं, बहुत अच्छा पारी है। मार्क अटायर देखिए बहत्तर की पारी खेला था इस खिलाड़ी ने, और जबकि बॉलर है, बहत्तर रन की पारी खेल चुका है स्कॉटलैंड के खिलाफ। और जी डॉकरेल भी आपको यहाँ पर इंपॉर्टेंट दिखाई दे रहे हैं। तो यहाँ से जो आयरलैंड के साइड से जो इंपॉर्टेंट प्लेयर दिखाई दे रहे हैं, एक हो गए हमारे एंडी बेलब्रिन, दूसरे हो गए कुर्तिस कैम्फर, और इसके बाद जी डेलेनी और मार्क अडायर और जी डॉकरेल। अब यहाँ पर आपके सामने दो बॉलर बैट्समैन हैं, एक है एल टक्कर और हैरी हैरी टैक्टर, इन्हीं लोगों को रोटेट करना होगा, बाकियों को आप फिक्स रख सकते हैं। आयरलैंड के बॉलर्स जो हेड टू हेड में परफॉर्मेंस अच्छा है, मार्क अडायर की बात कर लेते हैं, सिर्फ एक बार हेड टू हेड में विकेट नहीं मिला, नहीं तो कंटिन्यू विकेट लेकर गया हुआ है। जी डिलेनी एक बार दो विकेट, बाकी दो टाइम विकेट नहीं मिला। बी मैकार्थी को एक बार विकेट नहीं मिला, बाकी दो बार विकेट मिला।
कौन से इनिंग में मिल रहा है ये आप लोग एक बार देख लीजिएगा चार्ट के अकॉर्डिंग। कुर्तिस कैम्फर एक बार दो विकेट मिला है, एक बार विकेट नहीं मिला है। तो यहाँ से बॉलर से अगर कोई इंपॉर्टेंट खिलाड़ी फिर से निकल के आ रहा है तो मार्क अडायर है, बी मैकार्थी भी इंपॉर्टेंट हो सकता है, और फिर कुर्तिस कैम्फर क्योंकि बैटिंग और बॉलिंग दोनों से ही ऑप्शन दे सकता है। जी डॉकरेल को हेड टू हेड में हालांकि दो बार बॉलर बॉलिंग नहीं मिला है, और जब एक बार मिला था तो एक विकेट मिला, बाकी के टाइम पे कुछ खास रिकॉर्ड तो है नहीं। वैसे स्कॉटलैंड के जो बैट्समैन है वो हेड टू हेड में कैसा खेल के जा रहे हैं, ठीक है। यहाँ से जी मुनसे की बात करते हैं, हेड टू हेड में दो बार बढ़िया परफॉर्मेंस है, तीन बार फ्लॉप हुआ है, जिसमें से दो बार फर्स्ट इनिंग में ही फ्लॉप हुआ है। बैरिंगटन की देख लीजिए, कंटिन्यू परफॉर्मेंस ठीक ठाक है, एक बार जीरो एक बार बीस, बाकी के तीन टाइम बहुत अच्छा है, तो इसलिए इस खिलाड़ी को रख सकते हैं। एम लिस्क का कुछ खास नहीं है, सत्रह और इक्कीस है। अब दे बात करते हैं मैट क्रॉस का, एक बार छियासठ की पारी है, अट्ठाईस की पारी है और तीस का पारी है। तो यहाँ से जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर निकल के आ रहे हैं, पहला नंबर मैट क्रॉस जो इंपॉर्टेंट हो सकते हैं हेड टू हेड में, बैरिंगटन इंपॉर्टेंट हो सकते हैं और मुनसे खेलेंगे तो इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। ओ हेयर्स एक बार छब्बीस, बाकी दो बार फ्लॉप होकर गए हुए हैं, तो ये खिलाड़ी जो है स्कॉटलैंड की तरफ से इंपॉर्टेंट है। अब बात कर लेते हैं स्कॉटलैंड के जो बॉलर्स हैं वो हेड टू हेड में कैसा खेले। तो यहाँ पर देखिए एस शरीफ एक विकेट, दो विकेट, एक विकेट, दो बार इनको सेकेंड इनिंग में विकेट नहीं मिला हुआ है। एम वाट, मैंने क्या बोला था इस खिलाड़ी को, देख लीजिए, तीन विकेट, तीन विकेट, एक विकेट, सिर्फ एक बार विकेट नहीं मिला है, यानी कि चार मैच में सात विकेट, कितना इंपॉर्टेंस रखता है समझ लीजिएगा। एम लिस्ट की बात कर लेते हैं, कई बार नहीं मिला है, बाकी दो टाइम विकेट मिला है। ये देखिए क्यूरे एक ही बार खेला है और चार ओवर में पांच विकेट लेके गया है, और बाकी का कुछ खास नहीं है। बैरिंगटन को एक एक विकेट मिला हुआ है, दो बार, एक बार विकेट नहीं मिला है। तो यहाँ से जो इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है शरीफ हो सकता है, वाइट हो सकता है, और आपके सामने रोटेशन वाला जो प्लेयर होगा जी मेन, सी ग्रिप्स और सी सोल अभी तक हेड टू हेड में खेला नहीं है, but right arm fast medium bowler को हमें अपने टीम में रखना पड़ेगा। दोस्तों अभी आप देख लीजिए यहाँ पर मैंने जो टीम तैयार कर किया है ये फिलहाल के लिए है, बाकी की सारी चीज़ें जो है मैं लाइव कोशिश करूंगा। साढ़े आठ बजे से मैच है, मैं पौने आठ बजे के आसपास लाइव आऊँगा ताकि आप लोगों को इन सारी चीज़ों के बारे में विस्तार से बता सकूं। कैप्टन और वाइस कैप्टन का भी जो मेन मेन जो पॉइंट है वो सब कुछ मैं आपको उसी टाइम पर बताऊंगा, याद रखिएगा। कैप्टन कहाँ से आ सकते हैं, कौन बन सकता है, वाइस कैप्टन कहाँ से आ सकते हैं, कौन बन सकता है, ट्रम्प प्लेयर कौन कौन होगा वो भी मैं उसी टाइम पर आपको आके बताऊंगा। लाइव सेशन ज्वाइन जरूर कीजिएगा। फिलहाल के लिए मैं उन प्लेयर्स को रखा है, यहाँ पे मैट क्रॉस को रख लिया, बेलब्रिन को रख लिया, बी यहाँ पे बैरिंगटन हो गया, जी डॉकरेल हो गए, Mark Adair, Curtis Campher, Mark White, Ben White, McCarthy, बिक्वेरे और सीसोल। ये कुछ प्लेयर हैं जो कि मुझे लगता है कि आज अच्छे खासे ये परफॉर्मेंस कर सकते हैं। इसमें से कोई सात प्लेयर जो हैं आज ड्रीम टीम का हिस्सा बन सकते हैं। बाकी चार जो हैं वो मैं आपको लाइव के टाइम पे बताऊंगा किनको किस तरीके से जो है आज के मैच में रोटेशन करना है। तो दोस्तों ये सारी चीज़ें डिटेल्स था, इन लोगों इन सारे मैचेस को खेलना जरूरी है, भले एक एक टीम से खेलिए, ठीक है, लेकिन फॉलो करना है अगर आपको वर्ल्ड कप खेलना है तो। बाकी की सारी बातें हम लोग लाइव में करेंगे। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।